तो दोस्तों पहले नमबर पर आता है हडिमबा देवी टेंपल मंदिर जो की उत्तर भारत में हिमाचल प्रदेश राज्य के मनाली में स्थित है यहां एक प्राचिन गुफा मंदिर है यहां मनाली में सबसे लोग प्रियम मंदिर में से एक माना जाता है इसे धूंगरी जाना जाता है मनानी घुमने आने वाले सैलानी इस मंदिर को देखने जरूर आते हैं यह मंदिर चार मंजिल उंचा भी है जो जंगल के बीचो बीच में स्तित हैं स्तानीय लोगों मंदिर का नाम आसपास की वंखी सित्र के नाम पर रखा है हिल स्टेशन में स्थित होने के कारण वर्पारी के दौरान इस मंदीर को देखने के लिए भारी संक्या में सैलानी पहुंचते हैं तो दूसरे नमबर पर आता हैं सोलंग वैली जो की हिमाचल परदेश राज्य में कुलू घाटी के शिर्ष पर स्थित एक टूरिस साइट वैली है और यह हिमाचल परदेश के सबसे लोग पे परियाटन स्थलों में से एक माना चाता है सोलंग वैली में यह घाटी व्यास कुंड और सोलंग गाओं के बीच मनाली से रोहतांग दरे के रास्टे में पढ़ता है और सोलंग घाटी को देखने के लिए हर साल भारी संक्या में परियाटक यहाँ पहुंचते हैं जिसका वो भरदपूर अनंद उठाते हैं यहाँ एडवेंचर्स के सफर के लिए भी बहुत ही पसिंदिता जगा मानी जाती हैं दिसरे नमबर पे आता है शिमला दा कैपिटल सिटी ओफ हीमाचल विच इज ऑल्सो कॉल्ड दा क्वीन ओफ हेल्स क्राइस्ट चर्च शिमला का सबसे लोग प्रिय जगा में से एक है जो कि स्मार्क ब्रिटिस्ट काल का बना हुआ है और दोस्तो रात को इस चर्च का द्रिश्य बहुत जादा सुंदर होता है तो दोस्तो अब करते हैं रिच की बात जो कि हमाचल प्रदेश के शिमला में स्तित प्रमुक परिय टन्स तलो में से एक माना जाता है यह स्तान सांस्कृतिक कारे क्रमों मेलों और समारों के लिए प्रसिद्ध है इस स्तान पर समर फैस्टिबल आयुजित किये जाते हैं जि यहां दूर दूर से परियटक प्रकृति का मज़ा लेने आते हैं लेकिन यह थित जाकूằँ मंदीर मुख्य आकर शन का केंडर है शिमला जाने वाले सभी परियटक यहां के प्रसिद्ध हनुमान मंदिर यानि जाकू मंदिर के दर्शन जरूर करते हैं ऐसा माना जाता है कि यहां के दर्शन मात्र से भगवान हनुमान प्रसंद होकर भगतों की सारी इच्छाय पूंड करते हैं दोस्तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लेगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब के साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में